नमस्कार वन इंडिया इंडी में आपका स्वागत है देश दुनिया में ऐसे लोगों की संख्या काफी ज्यादा है जो कोरोना महामारी के इस बुरे वक्त में अपने घर परिवार से दूर रहे कर लोगों की मदद कर रहे हैं ऐसे ही एक व्यक्ती थे आरिफ खान वो दिल्ली के सीलमपुर के रहने वाले थे लेकिन पिछले साथ महीने से घर सोने तक नहीं गये थे दरसल आरिफ दिल्ली में एम्बुलेंस चालक थे वो इस साल मार्च से ही पारकिंग एरिया में रह रहे थे वो इन साथ महीनों में करी 200 कोरोना मरीजों की मौत के बाद उन्हें अंतिम संसकार के लिए लेकर गए थे वो उनकी मदद के लिए 24 घंटे उपलब्द रहते थे लेकिन अब शनिवार को सुभा उनकी मौत खुद कोरोना वाइरस महामारी के कारण दिल्ली के हिंदू राओ अस्पताल में हो गई दरसल एंबुलेंस ड्राइवर आरिफ ने अपनी जान जोखिम में डाल कर 200 से ज्याद मरीजों को समय पर अस्पताल पहुँचाया और 200 से अधिक शवों को अंतिम संसकार के लिए शम्शान पहुँचाया कोरोना महामारी ने एक जिन्दा दिल वारियर की जान ले ली जुडे थे वो फ्री में एंबुलेंस की सेवा मुहिया कराने का काम करते थे एक किस मार्च से आरिफ खान कोरोना के मरीजों को उनके घर से अस्पताल और आइसोलेशन सेंटर तक ले जाने का काम कर रहे थे शहीद भगत सिंग सेवा दल के संस्थापक जिते इंदर सिंग शंटी ने आरिफ को जिन्दा दिल शक्सियत बताया और कहा कि मुस्लिम होकर भी आरिफ ने अपने हातों से दोसों से अधिक हिंदुों के शव का अंतिम संसकार किया आपको बतादे शंटी ने बताया कि जब आरिफ की मौत हुई उनके अंतिम संसकार के लिए परिवार के लोग पास नहीं थी उनके परिवार ने आरिफ का शव काफी दूर से कुछ मिनट के लिए ही देखा उनका अंतिम संसकार खुद शहीद भगत सिंग सेवादल के अध्यक जितेंद्र सिंग शंटी ने अपने हाथों से किया बतादेश शहीद भगत सिंग सेवा दल के संस्थापक ने बताया कि अगर किसी कोरोना मरीस की मौत के बाद परीजनों को आर्थिक मदद की भी दरकार होती थी तो आरिफ उनकी मदद करते थी बताया जाता है कि आरिफ की तबियत 3 अक्टूबर को खराब हुई थी तब भी वो कोरोना संक्रमित को लेकर अस्पताल जा रहे थी गौरतलब है कि आरिफ ने तबियत बिगडने पर कोरोना टेस्ट कराया रिपोर्ट पॉजिटिव आई परीजनों के मुताविक जेस दिन उन्हें अस्पताल में भरती कराया गया उसी दिन उनका निधन हो गया वो परिवार में कबाने वाले एकलोते सदस्य थी आरिफ के दोस्त जितेंद्र कुमार ने कहा कि अब परिवार पर दुखों का पहाड तूट गया है इस खबर में फिलाल इतना ही तमाम अपडेट्स के लिए बने रहिए वन इंडिया हिंदी के साथ